आज की कहानी है कि pakshiyon Ka Raja kyon nahin ban saka। एक समय की बात है, जंगल के सारे पक्षी एक जगह इकट्ठा होते हैं। वो आपस में बातचीत करते हैं कि हम जंगल के राजा शेर से बहुत परेशान हो चुके हैं। पक्षी मोर के पास जाते हैं और मोर को कहते हैं कि आप हमें कोई रास्ता दिखाइए, आप हम सब में समझदार हैं, आप ही हमें कोई रास्ता दिखाइए। मोर बोला
ठीक है, हम लोग कोई रास्ता निकालते हैं।
मोर बोला,
कि हाँ, हम लोग जानते हैं, हम सबको पता है कि हमारे राजा के होते हुए भी हम सबकी हालत खराब है। हमारे राजा शेर के पास तो हम अपनी छोटी छोटी परेशानियाँ लेकर जा नहीं सकते, तो इसीलिए हम सबको मिलकर अपने लिए एक राजा का चुनाव कर लेना चाहिए जो हमारी हर परेशानी को दूर कर सके। हमें ऐसे ही किसी समझदार राजा की ज़रूरत है।
तोता बोला
कि हमें अपने लिए एक राजा का चुनाव करना चाहिए। हम सब में जो समझदार हो, उसे ही राजा बनाना होगा।
तोता बोला,
हमें एक ऐसा राजा चाहिए जो बहुत समझदार हो, जो हम सबकी तकलीफ को दूर कर सके और दूसरे राजाओं के साथ बैठकर हमारी परेशानी को भी बता सके।
मोर बोला,
कि हाँ, तोते भाई ने सही बोला, हम सबको मिलकर एक अपने लिए एक अच्छे से राजा का चुनाव करना होगा।
सारे पक्षी एक दूसरे से बातें करने लगे और सलाह करने लगे कि किसे राजा बनाना चाहिए। कुछ देर बाद चकोर पक्षी ने बोला, उसने कहा,
कि मैं समझता हूँ राजा बनने के लिए हम सब पक्षियों में उल्लू बहुत समझदार है। वो हर फैसला कर सकता है, हमारी हर परेशानी को भी दूर कर सकता है। मैं समझता हूँ कि हमारे राजा उल्लू ही होने चाहिए। उल्लू की आंखें तेज है, स्वभाव में चुलबुलापन नहीं है, इसीलिए वह राजा के पद को अच्छे से संभाल सकते हैं।
मोर को यह प्रस्ताव बहुत अच्छा लगा। उसने भी कहा,
कि हाँ, उल्लू को ही राजा बनना चाहिए।
सारे पक्षी उल्लू को राजा बनाने के लिए मान जाते हैं। मोर ने उल्लू को राजा बनने के लिए बधाई दी। उल्लू ने भी सारे पक्षियों का धन्यवाद बोला। उल्लू बोला,
भाइयों, आप लोगों ने जो मेरे ऊपर ज़िम्मेदारी डाली है, मुझे राजा बनाने का फैसला किया है, इससे मैं बहुत खुश हूँ। मुझे आपने अपनी सेवा करने का मौका दिया है, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अच्छा राजा बनने की कोशिश करूँगा।
सारे पक्षी खुशी में झूमने लगे कि उन्हें भी एक राजा मिल गया। चील उड़कर गई और एक रेशमी कपड़ा उठाकर लेके आई और उसने उस रेशमी कपड़े को पेड़ की एक डाल पर रख दिया। उल्लू को उस रेशमी कपड़े के ऊपर बैठाला गया। कबूतर भी उड़कर गया, रंग बिरंगे ऊन के गोले उठाकर लेकर आया। उस ऊन को पेड़ की टहनियों पर लटकाया गया और पेड़ को सजाया गया। मोर भी खुशी में झूम झूम कर नाचने लगे। एक पक्षी ने पेड़ के पास ही अपने पंजों से खोद खोद कर एक हवन कुंड तैयार किया। कुछ पक्षियों ने फूल जमा किए, फूल लाल फूल ला लाकर हवन कुंड में जमा करना शुरू किए। हवन के चारों तरफ़ पंडित तोते बैठकर मंत्रों का जाप करने लगे। कुछ पक्षियों ने मिलकर उल्लू के लिए एक सोने का मुकुट बना लिया। हंस ने कुछ मोती लाकर उस मुकुट में सजा दिए। जब सारी तैयारी हो गई, तब दो पंडित तोते उल्लू के पास जाते हैं और उल्लू को कहते हैं कि चलिए, आप चलिए, पहले हम मंदिर में दर्शन करके आते हैं। मंदिर से वापस आकर आपका यहाँ राज्य अभिषेक किया जाएगा, आपको राजा बनाया जाएगा। उल्लू बोला, ठीक है। वो पंडित तोतों के साथ उड़कर मंदिर में दर्शन के लिए चला जाता है। उनके जाने के कुछ देर बाद वहाँ पर एक कौवा आता है। कौवा वहाँ पे की गई तैयारियाँ देखकर हैरान हो जाता है और चौंक कर पूछता है, अरे भाई, यहाँ क्या हो रहा है? किस चीज़ की इतनी सारी तैयारियाँ की गई हैं? पक्षियों ने बताया कि यहाँ पर आज उल्लू का राज्याभिषेक होने वाला है। उल्लू हम सब पक्षियों के राजा बनने वाले हैं। ये सुनकर कौवा ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है। कौवा बोला, जब आप सबने सलाह की तब मुझे क्यों नहीं बुलाया गया? मैं क्या पक्षी नहीं हूँ? मोर बोला, ये तो हम सबके राजा हैं, हम सब जंगल में रहते हैं, हम सबका फैसला है। तुम तो शहर में रहते हो, तुम्हारा हम सबसे क्या वास्ता है? कौवा उल्लू के राजा बनने की बात सुनकर जल भुन जाता है और अपना सिर पीटने लगता है और कांव कांव करने लगता है। कौवा सारे पक्षियों का दिमाग घुमाने में लग गया कि अरे तुम सबको क्या हो गया है? तुम किसे राजा बना रहे हो?
उल्लू तो सारा दिन सोता है और रात को जागता है। तुम अपनी परेशानियाँ लेकर किसके पास जाओगे? कौवे की बातों का पक्षियों पर असर हुआ। वो आपस में एक दूसरे से बातें करने लगे। पक्षियों ने सोचा कि शायद हमारा फैसला गलत है, हमने बहुत जल्दबाजी में फैसला कर लिया था। ये सोचकर सारे पक्षी वहाँ से धीरे धीरे कर कर जाने लगे। थोड़ी देर बाद उल्लू और पंडित तोते वापस आते हैं। उन्होंने देखा कि सारे पक्षी वहाँ से चले गए हैं। उल्लू ने हैरानी से पूछा,
सब लोग कहाँ गए?
एक पक्षी ने बताया कि यहाँ अभी कुछ देर पहले एक कौवा आया था। उसने सारे पक्षियों को आपके खिलाफ उल्टी पट्टी पढ़ाई। सारे पक्षी उस कौवे की बातों में आ गए और यहाँ से चले गए। उल्लू के राजा बनने का सपना टूट जाता है। वो बहुत दुखी होता है। तब से उल्लू कौवों का दुश्मन बन गया है। शिक्षा। किसी की खुशी देखकर हमें जलना नहीं चाहिए। दूसरों की खुशी में भंग डालने से आपको भी कभी खुशी नहीं मिल सकती। इसीलिए सबकी खुशी में खुश होना सीखें। Thank you. धन्यवाद। Thank you for watching.